Hello everyone, welcome back to our channel this side Siddhi. And आज की क्लास में आपको मैं कुछ भी पढ़ाने नहीं वाली हूँ, लेकिन आज मैं आपको बहुत ही खास इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ। अगर आप लोग सीटेट के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, आपने सीटेट दे रखा है, तो ये इन्फॉर्मेशन, ये न्यूज़ आपके लिए बहुत ही ज़्यादा गुड न्यूज़ है। तो जैसे कि आप लोग फ्रेंड जानते हैं कि अभी तक हम लोगों ने जो आप लोग जो भी सीटेट का एग्ज़ाम देते थे, जो भी टेट का एग्ज़ाम देते थे, तो वो सिर्फ सात साल तक की वैलिडिटी होती थी। बट अब स्टूडेंट, अब आपके लिए लाइफ टाइम कर दिया गया है। ये बहुत ही ज़्यादा गुड न्यूज़ है। आप यहाँ पे इंफॉर्मेशन देख सकते हैं कि यहाँ पे शिक्षा मंत्रालय ने एक बहुत ही बड़ी डायरेक्ट मैं आपको न्यूज़ दिखा रही हूँ, तो यहाँ पे आप डायरेक्ट देख सकते हैं कि आप लोग जो कोई भी आपके टेट के एग्ज़ाम होते हैं उसकी वैधता अब क्या कर दी गई है, आजीवन कर दी गई है, ठीक है, पूरी लाइफ टाइम तक कर दी गई है। जो कि अब आप पहले आप लोगों को याद होगा कि सात वर्ष तक, सिर्फ सात साल तक की वैलिडिटी होती थी और उसके बाद दोबारा से हमें टेट के एग्ज़ाम देने पड़ते थे। बट अब ऐसा कुछ नहीं है, आजीवन कर दी गई है। तो अब आपका जो भी प्रमाण पत्र है, तो अगर आप लोगों ने 2011 से आप लोगों ने टेट का एग्ज़ाम दे रखा है तो ये न्यूज़ उनके लिए भी है। अब आपको दोबारा से टेट का एग्ज़ाम नहीं देना है और वही आपके जो भी सर्टिफिकेट है उसके थ्रू आप भी आगे अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर हो गया। आगे देखते हैं कि इन लोगों ने कौन-कौन सी और ऐसी बातें की हैं। तो फ्रेंड, जैसे कि आप लोग यहाँ देख सकते हैं, अगर हम अच्छे से देखेंगे तो यहाँ पे लिखा है कि जो आपका शिक्षक जो टेट का एग्ज़ाम है उसका प्रमाण पत्र की वैधता कितनी है, सात साल से बढ़ा करके कितनी आजीवन कर दी गई है। सिर्फ इतना ही नहीं, जो फैसला है कितना क्या है, दस साल पहले जो आप यहाँ से जहाँ जब से हमारा ये टेट का एग्ज़ाम शुरू किया गया था 2011 से, उनके लिए भी ये क्या है, ये जो ये जो आजीवन है, जो उनकी सर्टिफिकेट है, ये पूरा उनके लिए भी माना जाएगा। क्लियर? यानी कि इन सालों के जिनके भी प्रमाण पत्रों की अवधि पूरी हो चुकी है, तो 2011 में जिन्होंने टेट का एग्जाम दिया था, 12 में, उनके लिए भी है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, इसमें लिखा कि वह शिक्षक भर्ती परीक्षाओं के लिए भी पात्र होंगे, उन्हें बार बार परीक्षा में भाग लेने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं होगी और ये बिल्कुल श्योरिटी है और आज ये क्लियर कर दिया गया है। क्लियर हो गया। तो अब आपके, तो अगर आपने 2011 में भी टेट का एग्जाम दे रखा है तो आपका प्रमाण पत्र जो है बेशक पूरा हो चुका था सात दो हज़ार सत्रह में, लेकिन अब आपको कोई एग्ज़ाम देने की ज़रूरत नहीं है। अब आपका भी प्रमाण पत्र क्या है माना जाएगा। अब आप आगे भी टीचर के लिए फॉर्म अपना अप्लाई कर सकते हैं, दोबारा आप लोगों को टेट नहीं देना पड़ेगा। क्लियर हो गया। आगे देखेंगे तो आप लोग आगे भी देख रहे हैं कि हम लोग जानते हैं कि ये जो चीज़ें हैं ये बहुत टाइम से बदलाव में बहुत टाइम से चल रहा था, लेकिन अब जाके फाइनली हम लोगों को ये डिसीज़न मिल गया है कि ये फाइनली लाइफ टाइम हो गया है। जो टेट का एग्ज़ाम है, जो परीक्षा सरकारी स्कूलों के लिए की जाती है, ठीक है। अब नया बदलाव आ गया है राष्ट्रीय नीति शिक्षा नीति के उसमें, तो यहाँ पे इन लोगों ने फिक्स कर दो सी टेट के अलावा आयोजित होने वाली अन्य जितने भी आपके राज्य टेट होते हैं, यानी S TET, T P TET, S TET, ये सारे के सारे, ठीक है, इन सब के लिए क्या होगा, अब पंद्रह फरवरी तक क्या था मांगा, एक ब्यौरा मांगा गया था, ये आप लोगों को अगर याद हो तो। तो यहाँ पे आप ये सारी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। आगे अगर देखेंगे कि इस ब्यूरो में परीक्षाओं के पैटर्न जो थे, जो मेरा एग्ज़ाम का जो पैटर्न था, उसके अलावा शामिल उम्मीदवार कितने थे, कितने सफल, जितने सक्सेस उम्मीदवार थे, इन सब की क्या करी गई, एक परीक्षा को लेकर के समय पर राज्य द्वारा उठाए गए विभिन्न कदमों या मुद्दों के संबंध में जानकारी मांगी गई, उसके बाद ये फैसला किया गया है। एंड फाइनली ये गुड न्यूज़ आप सबके लिए है कि अब अगर आप लोगों ने टेट के एग्ज़ाम क्लियर कर लिए हैं तो अब लाइफ टाइम हो गया, आपको सिर्फ एक ही बार टेट का एग्ज़ाम देना है, उसके बाद आप लोगों को, आप लोग अब अपने आगे की टीचर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, दोबारा आप लोगों को टेट का एग्ज़ाम नहीं देना पड़ेगा। तो ये थी आज की सबसे ज़्यादा ब्रेकिंग न्यूज़, गुड न्यूज़। तो चलिए, आशा करती हूँ आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आएगी, आज की न्यूज़ बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आप चाहते हैं कि आपको ऐसी टाइम टू टाइम अपडेट मिलती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, शेयर करना मत भूलना। कुछ भी डाउट हो तो क्वेरी हो कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। Thank you so much.